Good morning friends, welcome to Steno Helpline. Steno Helpline में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं डिक्टेशन। डिक्टेशन कल का बनाया हुआ है, आज मैंने न्यू डिक्टेशन नहीं बनाया है। कल डिक्टेशन अपलोड नहीं हुआ था तो उसी को आज अपलोड किया जा रहा है। इस डिक्टेशन की के शब्द hundred plus one thousand plus थे तो उसको काट छाट के फाइव हंड्रेड या फोर हंड्रेड प्लस किए गए हैं ताकि अस्सी शब्द प्रति मिनट में एडजस्ट किया जा सके। तो चलिए बढ़ते हैं अब डिक्टेशन की तरफ। और हाँ, मैंने कमेंट्स में देखा किसी ने बोला कि आउटलाइंस दिखा दिया करें, तो हम आउटलाइंस चलिए आपको दिखा देते हैं, आउटलाइंस की पीडीएफ। एंड इतना ध्यान रखें कि इसकी पीडीएफ एंड इसकी आउटलाइंस की पीडीएफ आपको हमारे हैप्पी स्टेनोग्राफी जो कि Telegram channel है, फ्री ऑफ कॉस्ट है सभी के लिए, आप जाएं वहाँ पे सर्च करें Telegram पे हैप्पी स्टेनोग्राफी, जो चैनल आएगा आप उसे ज्वाइन करें। वहाँ पे इसकी पीडीएफ एंड आउटलाइंस की पीडीएफ दोनों दी जाती है जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट है सभी के लिए। और यदि आप किसी भी कारणवश Telegram यूज़ नहीं करते हैं तो आप यहाँ पे वीडियो को पॉज करके देख सकते हैं, पहले डिक्टेशन लिखें फिर उसके बाद वीडियो को फिर से प्ले करें और यहाँ से आप मैच कर सकते हैं। ये इसकी आउटलाइंस है, आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए या फिर आप ऐसे वीडियो पॉज करके प्रैक्टिस कर सकते हैं। I hope आपने आउटलाइंस भी देख लिया होगा। तो चलिए बढ़ते हैं अब डिक्टेशन की तरफ, जिसकी स्पीड है अस्सी शब्द प्रति मिनट। यदि आप SSC, CRPF, ASI या यूपीएसआई या फिर एमपीएसआई या आरएससी, एमपीएससी या फिर किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे पेड कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। उसे ज्वाइन करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दी गई है, वहाँ पे क्लिक करें और आप हमें डायरेक्ट मैसेज कर पाएंगे कि चार्जेस क्या हैं और कैसे क्या मिलता है। ओके, तो चलिए बढ़ते हैं अब डिक्टेशन की तरफ। अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अस्सी शब्द प्रति मिनट डिक्टेशन स्टार्ट होगा थ्री सेकेंड बाद। स्टार्ट। भारत के संविधान में राज्यों का गठन स्वायत्त प्रशासनिक इकाइयों के रूप में संघ द्वारा किया जाता है। राज्यों के विकास और उनकी सुरक्षा को देखते हुए संसद को कानून बनाने का अधिकार है और कोई भी राज्य अन्य राज्यों के समान अधिकार प्राप्त करने का दावा नहीं कर सकता। भारत में संसद को यह शक्ति है कि वह कानून के तहत किसी राज्य के लिए विशिष्ट नियमों और शर्तों का निर्धारण कर सकती है।
चूँकि राज्य प्रशासनिक इकाइयाँ हैं और संघ सरकार द्वारा आवंटित संसाधनों के वितरण के लिए उत्तरदायी हैं, अतः उनकी भौगोलिक, सामरिक तथा सामाजिक आर्थिक दशाओं को देखते हुए उन्हें विशेष सहायता दी जा सकती है। पैरा। यहाँ यह भी उल्लेख करना समीचीन होगा कि प्रशासन से संबद्ध होने के कारण ऐसा कोई उल्लेख संविधान में नहीं है, क्योंकि संविधान शासन व्यवस्था के तीनों अंगों विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका को दिशा निर्देश देता है, जिसके अनुरूप विधायिका द्वारा बनाई गई विधियों के अनुरूप कार्यपालिका प्रशासनिक कार्रवाई करती है और विवादों के समाधान के लिए न्यायपालिका उत्तरदायी होती है। प्रशासनिक सुगमता और राज्यों के विकास पर गौर करते हुए उन्नीस सौ उनहत्तर में पाँचवें वित्त आयोग ने विशेष राज्य का दर्जा देने की सिफारिश की थी। इस आधार पर ग्यारह राज्यों को विशेष श्रेणी के राज्य का दर्जा दिया गया है। पैरा। बिहार और आंध्र प्रदेश दोनों ही राज्य मूलतः कृषि आधारित हैं और उनके विभाजन के बाद निश्चित रूप से उनकी राजस्व प्राप्तियों में कमी आई है, लेकिन केंद्र की भी अपनी कुछ मजबूरियाँ हैं। संवैधानिक रूप से भारत में सहकारी संघवाद प्रचलित है, जिसके अनुसार यह संघ का दायित्व है कि वह राज्यों के आर्थिक, सामाजिक विकास के प्रति संवेदनशील हो और उनकी सहायता करे। लेकिन ध्यान देने वाली बात यह भी है कि क्या राजनीतिक दबाव बनाकर ऐसे दर्जे की मांग करना उचित है। पैरा। गठबंधन सरकारों की एक बड़ी समस्या यह रही है कि अक्सर उसके घटक दल दबाव समूह के रूप में कार्य करते हैं, जिसका उद्देश्य मूलतः राजनीतिक होता है। यह बहुदलीय राजनीति का एक आलोचनात्मक पक्ष है। क्षेत्रीय राजनीति के मजबूत होने से एक ओर जहाँ क्षेत्रीय हितों को राष्ट्रीय स्तर तक लाने में सहायता मिली है, वहीं दूसरी ओर इसकी नकारात्मकता यह रही है कि क्षेत्रीय दल अधिकांशतः राजनीतिक दबाव बनाकर अपने निजी हित साधने का प्रयास करते हैं। इसे राजनीतिक ब्लैकमेलिंग में रूप में भी देखा जाता है। पैरा। इस संदर्भ में पूर्व राष्ट्रपति doctor A P J Abdul Kalam ने कहा था कि राजनीति जब विकास की दृष्टि से की जाती है तो वह देश के हित में होती है, लेकिन जब राजनीति का उद्देश्य केवल राजनीतिक होता है तो वह हानिकारक सिद्ध होती है। राष्ट्रहित में राजनीतिक दलों द्वारा कार्य किए जाने पर उनके राजनीतिक हित भी साधे जा सकते हैं। अतः दलगत राजनीति से ऊपर उठकर ही ऐसे संवेदनशील मुद्दों को संबोधित किया जाना उचित होगा। डिक्टेशन समाप्त हुआ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल then आप अपना ख्याल रखिए और हाँ, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें जिनको अभी नहीं मालूम है कि डेली डिक्टेशन दी जा रही है, ताकि इस सीरीज़ को ऐसे ही कंटिन्यू किया जा सके और इसमें बदलाव करके 80 के साथ साथ 100 की स्पीड भी ऐड किया जाए, एक एडिटोरियल के साथ दूसरा एडिटोरियल भी, यानी कि साथ में दो दो एडिटोरियल दिया जा सके। धन्यवाद।